हेलो प्रेंट्स वेलकम डू मैं न्यू ब्लोग कैसे हो आप सभी आई होग क्या आप सभी बहुत अच्छी होंगर फ्रेंट्स तो देखिए आज है मैं कर संक्रांती तो मैं हो चुकई हूं फूजा करने के लिए रेडी और यह हमारे सारी कैसी है अभी मैं आप लोगों को इसका फूल लुक दिखाऊंगे बहुत ही प्यारा सारी है और इतना हलका है कि मैं क्या ही बताऊं और आज मैं कैसी लग रही हूं बताईएगा जरूर थोड़ा सा रेडी हो गए हैं और आज हमें बहुत जिदा लेट हो गया है अभी जो है डेर बज कि आप लोग देखोगे तो देखते ही रह जाओगो तो चलिए पहले मैं आप लोगों को सारी का फूल लुक दिखाती हूं उसके बाद मैं कहां कहां पुजा करूंगी मंदिर जाओंगी वो सारा कुछ भी दिखाऊंगी तो आप लोग हमारे वीडियो को पूरे एंड तक देखना ओर तो देखिए मैं यहां पर घड़ में पहले पूजा कर लोगे उसके बाद जो हमारे चत्पे में तुलसी मिया का पेर लगाए हूं विश्णू पींडा है वहां पर पूजा कर लोगे उसके बाद देखिए मैं सिधे आ गई हूं यह है हमारे यहों का घर के बस पोज दस कदम आगे है यह है बजरंग वली का मंदीर और यहां पर जो है देखिए बहुत सारे लोग आते पूजा करने के लिए और यहां बजरंग वली का मंदीर जो हमारे नया नया बना है और तो फिर वैसे रोज तो मैं नहीं आती हूँ लेकिन हाँ कभी कुछ तीज तेवार होता है तो आज आती हूँ और यहाँ पर मैं पूजा कर रही हूँ और देखिए बहुत सारे लोग आए हुए हैं और आज तो भी सेश करके आते हैं मतलब कि जो भी होते हैं वो आज पूजा करने के लिए जरूर से आते हैं ज डाज जो है सभी को पता होता है जो तील चाउर का माःत बहुत बढ़ा होता है और यह पर देखियो उसे के नीचे में यह धासा जो रहता है और दुलसी में आOR थोड़ा सपेर हैbesणुपिंडा भी है और फिर यहां भी मैं पूजा कर लोगे उसके बाद देखिए यहां पर मैं आ गई हूँ अपने मातारोनी के मंदिर में तो यह भी नया बनाया गया है यहां तो बहुत ही पुरोना मंदिर था पता नहीं दो तीन सौ साल तो वो तोर के और फिर देखिए नए डिजयन से मंदिर बनाया गया है और बहुत बड़ा मंदिर है और यहां पर मैं पूजा करने के लिए आई हूँ तो यह भी मेरे घर के पास ही है और देखिए मिल लीजिए मातारोनी से आप लोग भी और परनौम कर लीजिए और यहां पर पहले मूर्ती बनाया गया था लेकिन मतलब पहले था और अभी जैसे की जो है पोटू एक बड़ा सा लगा दिया गया है अभी मूर्ती बनाया जाएगा धीरे धीरे और जैसे पहले था उसी तरीके से और यहाँ पर देखिए मैं फिजा करके आने के बाद सबको तील और चावाल दे रही हूँ और सब यहाँ पर जो है आते हैं देने के लिए जो भी बड़े होते हैं वो आते हैं तो मैं सबका तो नहीं दिखा सकती हूँ क्योंकि यह सोशल मीडिया है तो यमें किसी को नहीं दिखाऊंगी यह हमारे घर की थी अपनी थी तो फिर उतनों जदा हमें प्राव्लम नहीं लगा और आप लोगों को दिखा दी तो वच्चों को भी दे दिये हैं और फिर उसके बाद अभी जो है आप लोग भी आ जाया आप लोग भी ले लीजिए हमारे हाँ से तील चावल और देखिए मैं यहाँ पर जो है कौनो लेके आ गई हूँ क्योंकि बहुत ही जोर से भूक लग गया था और देखिए यहाँ पर से तील चावल देने के लिए आ गई है मतलब कि आज तो पूरे दिन यही लगा हुआ रहता है सब सभी के यहाँ देने के लिए जाते हैं तील चावल और अच्छा भी लगता है और आप लोग के यहाँ किस तरीके से मनाया जाता है तील चावली इस तरी के सिद्या जाता है या नहीं आप लोगों में कोमेंट करके जरूर से बताइएगा तो प्रेंड्स आप सभी का मकर संकरोंती कैसा गया बताइएगा जरूर हमारा तो बहुत ही अच्छा गया है और अभी वीडियो बहुत ज्यदा लंबा हो जाएगा तो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ और थोड़ी बहुत चीज़े है जो मैंने इसमें नहीं द निखाओंगे और अभी हमारे ग से लेये सब्सक्राज चाहा नेक्स्ट वीडियो में आप लोग जरूर्स वीडियो को देखिए गा तो वीडियो पसंद आयa होगा तो लाइक करियेगा फैमली दोस्तों के साद्सेर कर दीजिए और वारत शलीमाhey कर दीजिए था संक्टिन बाइ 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 माइट